हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमलता स्वागत करती हूँ आपका myfoodmines में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत बढ़िया recipe जिसमें ना तो हमने गेहूं का आटा यूज़ करा है, ना बेसन यूज़ करा है, ना मैदा यूज़ करा है और ना ही राइस फ्लोर यूज़ करा है। बहुत बढ़िया recipe है, फटाफट बनकर तैयार होती है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Subscribe कीजिए। चलिए बनाते हैं। तो इस recipe को बनाने के लिए हमने ना गेहूं का आटा लिया है, ना मैदा लिया है, ना बेसन लिया है और ना ही हमने राइस फ्लोर लिया है। हमने लिया है यहाँ पर बाजरे का आटा। बाजरे का आटा बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। बाजरा health के लिए बहुत ही बढ़िया होता है और health के लिए हमें हफ्ते में, वीक में एक बार ना अनाज को अलग चेंज करके भी खाना चाहिए। जैसे हम रोज़ गेहूँ खाते हैं तो एक दिन हमें बाजरा, जौ या इस तरह से भी खाना चाहिए, health के लिए बहुत बढ़िया रहता है। मैंने यहाँ पर ढाई चम्मच के करीब, बड़ा चम्मच, ढाई चम्मच के करीब लिया है मैंने यहाँ पर बाजरे का आटा, जिसमें एक प्याज और एक टमाटर चॉप करके डाला है। बिल्कुल बारीक हमें इनको चॉप करके लेना है। आप वेजिटेबल्स अपने हिसाब से कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर एक छोटी साइज़ की शिमला मिर्च ली है, उसे भी मैंने बारीक चॉप करके डाला है। सुबह का नाश्ता है इसलिए हम मसाले इसमें थोड़े कम ही रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टीस्पून के करीब ली है हल्दी पाउडर और बहुत ज़रा सी सी ली है मैंने यहाँ पर मिर्च, आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ही हम लेंगे यहाँ पर जीरा, jeera powder. अगर आपके पास jeera powder ना हो तो आप इसमें साबुत जीरा भी डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें, हमें इसमें डालना है नमक। हम इसमें गरम मसाला, चाट मसाला कुछ नहीं डाल रहे हैं क्योंकि सुबह का नाश्ता है, प्रॉपर हम हेल्दी बनाएंगे। थोड़े से मसाले इसलिए डाले हैं ताकि थोड़ा खाने में टेस्टी लगे। बस ये देखिए यहाँ पर मैंने नमक डाला है। नमक आप अपने हिसाब से डालिए, मैंने यहाँ पर आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। बाकी आप नमक अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और वेजिटेबल्स भी आप अपने हिसाब से गाजर, आलू वगैरह इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इसमें बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ना हमें जैसे चीला के लिए हम बैटर बनाकर तैयार करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसका बैटर बनाकर तैयार करना है। हल्दी से कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। अगर आप हल्दी नहीं डालेंगे ना तो फिर इसका कलर थोड़ा ज़्यादा ब्लैक जैसा आएगा, इसलिए आप हल्दी डालें, हल्दी से कलर बहुत बढ़िया आएगा। इस तरह से बैटर हमें बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए कितना इस तरह से मैं आपको चमचे से दिखाती हूँ एक बारी। इस तरह का बैटर चाहिए हमें जो बहुत ईज़िली ना हम डालें और वो फैल जाए। बहुत ही हेल्दी होता है ये नाश्ता। हफ्ते में एक बार तो आपको ज़रूर बनाना चाहिए। आप इसे बनाइए और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। हमने इसे दस मिनट के लिए रेस्ट पर रखा। अब चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए ना आप छोटा पैन होता है आप उसमें भी बना सकते हैं, इसे तवे पर भी बना सकते हैं, इसे जहाँ पर आपको इजी लगे आप इसे वहाँ पर बना सकते हैं। हमने तवे, मैं इसे तवे पर बना रही हूँ और अब तवे को मैंने पहले ग्रीस कर लिया है, थोड़ा सा उस पर ghee लगा लिया है ताकि ये ईज़िली छुट जाए। और फिर उसके बाद ना हमें इसे एक चमचा लेना है और इसको फैला देना है। इसको हमें मीडियम फ्लेम पर बनाना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं क्योंकि जल जाएगा और लो फ्लेम पर ये बहुत ज़्यादा टाइम लेगा।
इसलिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पर, लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है। और जब तक ये एक एक साइड से अच्छी तरह से सिकना जाए ना, आप इसे टर्न करने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना ये टूट जाएगा। जब ये एक साइड से सिक जाएगा ना तो ऊपर से कलर चेंज हो जाएगा इसका, तब समझिए कि ये सिक चुका है और फिर आप इसको ईज़िली टर्न कर पाएंगे। अगर ये नहीं सिका होगा ना ढंग से तो आप इसे ईज़िली टर्न नहीं कर पाएंगे। ये देखिए सिक गया एक साइड से, अब मैं इसे टर्न कर लेती हूँ। ये देखिए हमारा जो चीला है ना वो एक साइड से बहुत बढ़िया तरीके से सिक चुका है। दूसरे साइड से भी इसको हम सेक लेते हैं और थोड़ा ना इस साइड से प्रेस करेंगे इसलिए ताकि अगर अंदर से कुछ कच्चा रह रह गया हो ना तो वो ऊपर आ जाए। और फिर जब हम इसको उलट पुलट के सेकेंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ये सिक जाए। गैस को हमें लो मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं। देखिए चीला सिक चुका है एकदम बहुत अच्छी तरह से। बहुत healthy nasta होता है ये। ये देखिए, चलिए इसे हटा लेते हैं, बाकी भी इसी तरह से बना लेते हैं। मेरे घर में क्या होता है, इसे गर्म गर्म ही खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए मैं आपको एक बनाया है मैंने, मैं पहले आपको वही दिखाती हूँ क्योंकि फिर बाद में साथ के साथ खाते जाएंगे, इसलिए मैं आपको पहले एक ही बना के दिखाती हूँ। ये ये देखिए साइड से कितना क्रिस्पी हो जाता है, जो खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।